Hello, good morning to everyone. जय हिंद। आप सभी का स्वागत इस session में। This is Mad over Maps and we have discussed a lot of continents, we have discussed a lot of things in Mad over Maps. North America भी डिस्कस हो चुका है, South America also we have discussed, Europe को बहुत अच्छे से हम देख रखे हैं, africa भी हमने देख लिया है। अब उसी के दौरान उसी में एक सीरीज में फॉलो करते हुए today we have that quiz on Africa. This is Chandramouli in front of you और आप सभी का अभिनंदन है और आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ 26 जनवरी के उपलक्ष्य में। एंड फिर से जय हिंद। This is the largest platform where we are meeting and I hope this is audible to all of you. I hope this is audible to all of you. और आप सभी यहाँ एकत्रित हो चुके हैं। ये लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है where any of the educator that you might have loved और like somewhere, it is all there on Unacademy. और कोशिश करिए जितना लाभ उठा सकते हैं आप उठाइए यहाँ से। कुछ तो बहुत फ्री चीजें मिलती हैं, ट्राई टू बेनिफिट और टेक बेनिफिट्स आउट ऑफ इट। सारे एजुकेटर आप देख सकते हैं, महान या जो भी आपके पसंदीदा थे वो यहाँ पे है already. This is mad over map session 15 है। africa के बारे में आज हम कुछ क्विज करने वाले हैं, जो पढ़ाए हैं देखिएगा किस तरह से उसी से रिलेट करते हैं। This is my Telegram channel Chandramouli Sir for UPSC. You can join it and from there you can reach to my group. Also you can try to find me directly on Telegram and then let me know what are your problems and issues. I would really like to solve it. So I hope you all are there now. और आप सभी को हैप्पी रिपब्लिक डे और फिर से सबको जय हिंद। फिजिकल geography का कोर्स आज से चालू हो रहा है प्लस पे, तो जो लोग एनरोल्ड हैं वो देख सकते हैं, जो एनरोल नहीं है वो आनंद लेना चाहते हैं पूरे आपका Plus कोर्स का बहुत सेशंस होने वाले हैं। geography, पॉलिटी, इकोनॉमी, सब कुछ एकदम जो होता है ना कि आज तक जो I would say the standard things that we were giving somewhere, कोशिश कर रहे हैं वो सब यहाँ लाने की। Try to follow this. Physical geography का आज से चालू हो रहा है। Anyone out there wants to take a plus course, CMC code लगा के आप और एक्स्ट्रा डिस्काउंट पा के यू कैन एनरोल इट। आज से चालू हो रहा है physical geography. Republic day special भी चल रहा है, तो जो लोग भी प्लस लेना चाहते हैं देखिएगा, if you are taking it for 1 year and above और you are taking maybe the combo pack, आज के लिए ऑफर है और कल के लिए भी रहेगा, 26-27 अभी आपके पास बच रहा है। You are going to have 6 months of extension. Do remember the code is CMC, you apply that, you apply that and maybe you will get some discount. परेशान नहीं होइए बिल्कुल भी, सबको फिर से जय हिंद है। कॉम्बो प्राइस देखिए क्या है, combo means your GS plus your optional. And while we are doing this, it was costing you 7998, but you apply my code of CMC, देखिएगा 63898 हो गया तुरंत। You can try to take the combo also. इसी कॉम्बो के साथ में आपको मिल जाएगा 6 मंथ्स ऑफ एक्सटेंशन। अगर आज आप लेते हैं तो CMC is the code, do remember. 20 set of books भी आपको मिलेंगी, हंड्रेड्स ऑफ टेस्ट आपको मिलेंगे टू सॉल्व। चलिए अब चालू करने जा रहे हैं। सो एवरीवन आउट देयर, सब एकत्रित हो चुके हैं, फिर से सबको जय हिंद। सब एकत्रित हो चुके हैं लगता है।
चलिए आगे चलते हैं। परेशान कुछ नहीं आता, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि किसी को कुछ नहीं आएगा। आप में कुछ खास जरूर है, इसीलिए आप इस धरती पे हैं और आपको आता ही होगा, ऐसा नहीं है। आप जिस दिन विश्वास कर लेंगे दैट I know things, आपको कोई रोक नहीं पाएगा। चलिए आगे चलते हैं इसी उद्देश्य के साथ। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है and that question I feel is easiest. ये बिल्कुल इजीएस्ट है, समय लीजिएगा, आराम से सोचिएगा। Consider the following statements with respect to Africa. It is the only continent that is crossed by Tropic of Cancer, Equator and Tropic of Capricorn. Second statement is, it is bounded by Red Sea in the northwest. Which of the statements given above is are correct? घबराइएगा नहीं, बहुत समझ के, सोच समझ के ही आंसर करिएगा। Which of the statements given above is are correct? हम करेक्ट पूछ रहे हैं, बताइएगा। Anyone out there who knows the answer? और ये सभी बता देंगे, शायद बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन के आंसर आने लगे हैं, कुछ ए पे हैं, कुछ सी पे हैं, कुछ की दिशा भंग हो चुकी है। आप देखिएगा, बहुत सोच समझ के हमें आंसर देना है। This is east and this is west. फिर से देख लीजिएगा, यहां पे आपके पास ऑप्शन है, वहां अगर ओएमआर में मार्क कर दिया तो कर दिया, अब वो चेंज नहीं होगा। Please see this, please see this, it is the only continent. पहले में तो कोई डाउट किसी को होना ही नहीं चाहिए, हमने कितनी बार बताया है, कंट्रीज भी आपको बताई हैं कि कैसे फॉलो कर रहा है आपका Cancer, Equator and Capricorn. It is passing through it, that is very much clear to you. पहला बिल्कुल सही है। दूसरा, it is bounded by Red Sea north west. देखिएगा, नॉर्थ वेस्ट तो ये है, नॉर्थ वेस्ट में कहां आपका था रेड सी? नॉर्थ वेस्ट में अगर आप आ जाएंगे तो आप तो अपने अटलांटिक में पहुंच गए। आप नॉर्थ ईस्ट अगर लिखते तो हम इसको सही मानते। This is north west, north west is your Atlantic Strait of Gibraltar. समझिएगा, ये ट्रिक है, ये माइंड गेम है। जब हम क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो शायद हम इतना इमोशनल होते हैं कि गलत हो जाता है। कोई दिक्कत नहीं है, आप यहां गलत करिए, कोई परेशानी नहीं है, पर यह गलती वहां नहीं होनी चाहिए। नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट का फर्क रखना है आप लोगों को, याद रखिएगा। If I change the question to that it is bounded by, it is bounded by Canary current in the north west, अब बताइए अब सही होगा या गलत होगा? If I say it is bounded by Canaries current या Canary current in the northwest, will this be right now or will this be wrong? सभी का फिर से स्वागत है और सभी को एक जोरदार जय हिंद है।
चलिए एक चीज रह गया है, अब सब एकत्रित हो चुके हैं तो बोलना जरूरी है। Every session that I start with is some positivity, और आज की पॉजिटिविटी आप ले जाइए। न मातुः परदैवतम, न मातुः परदैवतम का मतलब है मां से बड़ा और मां से आगे कोई भी, कोई भी देवता या कोई भी पॉजिटिव एनर्जी नहीं हो सकती है। ना मातुः परदैवतम, परदैवतम का देवता का मतलब सिर्फ एक गॉड से नहीं है। This is about positivity and entity that might have created all of us. ना मातुः परदैवतम, माता से बड़ा anything, there cannot be anything that is bigger, that is larger, that is more than the mother. और शायद हम जब अपनी माँ की बात करते हैं तो हमारी माँ जहां हम रहते हैं वो भी हमारी माँ। And I think nothing is better, it can not be anything that is better than the mother, the motherland. तो याद रखिएगा ना मातुः परदैवतम, और इसी पॉजिटिविटी के साथ हमेशा रहिएगा। कोई भी इस पूरे संसार में हो सकता है सब विरुद्ध होंगे, हो सकता है कि बहुत कठिनाई आएगी, पर शायद आपके माँ बाप हमेशा आपका साथ देंगे, आपके साथ रहेंगे। And this is the beauty of maybe the creation, the relationship that has come between mother, father and the son और द डॉटर। ये चीज कभी नहीं टूटेगी। किसी पर भी भरोसा करने से अच्छा है कि आप उनको देखिए, उनकी तरफ maybe, uh, whatever you would like to wish them, उन्हीं के लिए करिए। ना मातुः परदैवतम, याद रखिएगा। चलिए आ जाइए सब लोग, ठीक है। So the answer to this question है ट्रू ट्रू ट्रू। देखिएगा this is bounded by the Canaries current. यहां कैनरी करंट है, आपको हमने बताया था कैनरीज करंट, कैनरीज करंट। इसी को अगर वो पूछ लेते हैं, the African continent is bounded by Benguela current in the south west. Benguela current in the south west, इसको क्या आंसर दे सकते हैं? Is it bounded by the Benguela current in the south west? बताइएगा, सोचिएगा। Is it bounded by the Benguela current in the south west? The Benguela current in the south west, बताइएगा। It is bounded by the Benguela current by the south west. बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। Yes, it is bounded by the Benguela current in the south west. दो इंपॉर्टेंट करंट आपको नाम याद रखना होगा। One is your Canaries current and the second one is your Benguela current. The second one is your Benguela current. Aditi देखिएगा, फिर से सुनिएगा, बेंगुएला करंट कहां है देखिएगा ना, ये आपका बेंगुएला करंट है, ये साउथ वेस्ट में है आप। This is my Benguela current. Clear हो गया? बेंगुएला करंट है। चीजें mad over maps से याद रखने की कोशिश करेंगे कौन कहां पे। कैनरीज बेंगुएला, कैनरीज ऊपर से बेंगुएला नीचे से जा रहा है, ठीक है।
चलिए दूसरा प्रश्न आप सबके सामने आने वाला है, वो रहा ये, ध्यान से पढ़िएगा। Consider the following statements. The Strait of Bab el Mandeb separates Africa from Europe. Second, the Strait of Gibraltar connects the Mediterranean Sea with Atlantic Ocean. Which of the statements given above is are correct? One only, two only, both one and two, neither one nor two. याद रखना होगा आपको, दिशा याद रखिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। बाब अल मंडेब हम घूमे हुए हैं, हमने आपको africa घुमाया हुआ है, and I have told you कहां क्या मिलेगा, गलत होने की गुंजाइश नहीं है, आपको बिल्कुल सही करना है, and I hope that you will do this very correct. और लोगों का आंसर आने लगा है, they are really telling something that may be B B two only, B B B two only, B B. भाई जब लगातार ही आप बी और बी कर रहे हैं तो बी और बी को हम नहीं नकार सकते हैं। The Strait of Bab el Mandeb, आप फिर से एक बार राउंड लगा लीजिए अपने africa का, so that the things are there in your mind always. समझिएगा, Mediterranean Sea, Strait of Gibraltar, देखिएगा Strait of Gibraltar connects the Mediterranean Sea with Atlantic, यही मेडिटेरेनियन सी और अटलांटिक ओशन का जो ओपनिंग है यही है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। ये आपका आ गया कैनरीज, आप और नीचे आ जाइए, आपको मिल जाएगा आपका grain, ivory, gold, slave, skeleton coast है। यहां से ऊपर जाएंगे मोजाम्बिक चैनल है, you come here, this is your Bab el Mandeb. Bab el Mandeb किससे सेपरेट कर रहा है भाई? और भाई और this Asia, this is separating Africa from Asia, Africa from Asia. बहुत बढ़िया है, आप इसमें अंदर थोड़ा जाइए, घूम के आइए। बाब अल मंडेब को रेड सी में आप जाते हैं via Indian Ocean, via Bab el Mandeb, अंदर जाते हैं आप रेड सी पहुंच जाते हैं, सूज को पकड़ के आप फिर पहुंच जाते हैं Mediterranean. Very correct, I hope this is correct with all of you. सबने इसका सही जवाब दिया है, ये बिल्कुल गलत है। सेपरेट्स africa फ्रॉम एशिया होता तो सही होता। क्लियर हो गया है, टू ओनली। चलिए आगे चलते हैं, पहला गलत है, दूसरा बिल्कुल सही है। Consider the following lakes, Lake Kariba या Kariba, this is Lake Kariba, ठीक है, K A R I B A, Lake Victoria, Lake Malawi, Lake Tanganyika. आराम से, what would be the correct sequence of the above lakes from north to south? From north to south आना है, आ जाइए जल्दी से, हमने बहुत बार africa का चक्कर लगाया है। कौन आएगा देखते हैं जल्दी से। Let me see how many of you will make something. Grain, ivory, gold, slave, skeleton coast. बहुत बढ़िया ऋतुराज, आपको सब याद हो चुका है, बहुत बढ़िया लग रहा है देख के।
वीरेंद्र बिल्कुल सही बोल रहे हैं, शिवन्या सही है लगभग, शिवन्या का भी अब चीजें बहुत अच्छे से चल रही हैं, वेरी गुड। सैफ भी हमेशा ही लगभग सही देते हैं आप। अदिति भी है, आज आदर्श शायद नहीं है, अदिति बहुत सही है, आ, सही जवाब है बिल्कुल आपका अदिति, आपका लगभग देख रहे हैं सही जवाब रहता है, वेरी गुड। सुनीता जी भी शाम में भी थी शायद आप डोज ऑफ नोट्स में, बहुत अच्छा था आपका भी रिस्पॉन्स अच्छा रहता है, very good, keep preparing. Priyanka says D, Rituraj says C, Sakshi says D, Shukla Shukla ji says C, Akash Kapoor says C, Akhilesh Kumar Pandit says A. चलिए मतलब सी डी ए आ चुका है, कोई बी पे भी है क्या? कोई बी भी बोल दे भाई। सी डी ए तो आ चुका है, डी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, ए भी आ चुका है। Anyone who would say that it is B also, कोई बी पे भी है क्या? कोई दिक्कत नहीं है, आज यहां गलत होने दीजिए, you have the chance here to do this wrong and learn it from here itself. वहां गलत होने का चांस ही नहीं है। चलिए डी आ गया, सी आ गया, ए आ गया, डी आ गया, बी अभी तक मिसिंग है, बी किसी ने नहीं बोला है, कोई ढूंढना चाहेगा क्या? बी भी हो सकता है, थोड़ा विजिट करके आइए, हो सकता है बी भी आ जाए आंसर, थोड़ा विजिट करके आइए। नहीं, चलिए चालू करते हैं, देखते हैं। थोड़ा सा आपको चीजों को अगर फिर से हम याद दिला दें, आप चले थे अपने तना से, आप तुर्काना भी घूमे हुए हैं, I think you can remember this. आपने विक्टोरिया भी देखा हुआ है, आपने एल्बर्ट भी देखा हुआ है, आपने एडवर्ड भी देख रखा है, आप तंगानिका भी देखे हुए हैं, तंगानिका, तंगानिका, आप मालावी भी देखे हुए हैं। अब प्रॉब्लम है कहां? Victoria number two, Tanganyika number four, तो टू के बाद तो फोर मतलब आना ही आना है, और इसी के बाद आएगा थ्री। तो देखिए टू फोर थ्री कहीं दिख रहा है क्या? Two four three, two four three कहीं नहीं दिख रहा है, एक जगह बस दिख रहा है जिसमें टू फोर थ्री ऐसे आया हुआ है, उसके बाद में वन आया हुआ है, बाकी किसी में देखिए टू फोर थ्री तो बन ही नहीं रहा है। तो बिना देखे अगर करीबा किसी को नहीं भी मालूम है तो आप काट सकते हैं। फिर से सबको जय हिंद है। आपने काट दिया ऊपर का तीन, बचता है मेरा टू फोर थ्री वन। देखिएगा जम्बेजी रिवर हमने आपको बताया था, दिस जम्बेजी रिवर, ये जम्बेजी रिवर निकल रही है। यहां मैं आपको बताया था एक डैम है जिसका नाम है करीबा, करीबा डैम। यही हमारा है lake Kariba. Lake Kariba is the largest man made reservoir of volume. सबसे ज्यादा वॉल्यूम ऑफ वाटर अगर किसी ने मैन मेड ने बनाया है तो लेक करीबा है वो। Lake Kariba is there on river Zambezi. और नीचे आ जाइए मालावी के भी, आप पहुंच जाएंगे जम्बेजी में और आप पहुंच जाएंगे करीबा में।
Two four three one north to south. याद रखिएगा करीबा हमने आपको कल बताया था, जिन्होंने ध्यान से सुना होगा, Kariba is there on Zambezi, Zambezi river है, जम्बेजी है, याद हो गया है सबको, बहुत बढ़िया। चलिए आगे चलते हैं। Question number four is there in front of you now. Consider the following statements. बहुत सिंपल है। Largest country of Africa in terms of area is Nigeria. Seychelles is the smallest country in Africa. Which of the statements given above is are correct? One only, two only, both one and two, neither one nor two. और आपका समय शुरू होता है अब। Which of the following statements are correct? The largest country of Africa in terms of area is Nigeria. दूसरा बोलता है Seychelles is the smallest country in Africa. Which of the statements given above is that correct? One only, two only, both one and two, neither one nor two. Answer आने लगे हैं। कुछ लोग का कहना है सी बिल्कुल सही लग रहा है लोगों को, कुछ लोग का कहना है बी सही है। वीरेंद्र कहते हैं सर वन सही नहीं है, साक्षी कहती है बी सही है, प्रियदर्शी भी कहते हैं सी सही है, मेघा कह रही है बी, बहुत बार कह रही है बी। तो लॉक किया जाए क्या किसी आंसर को? मेजॉरिटी दिख रही है बी की, मेजॉरिटी दिख रही है बी की। Let's lock this option. B को लॉक करते हैं और इसमें बोलता है टू ओनली। और जान के आप सबको खुशी होगी कि जिन लोगों ने बी बोला है वो बिल्कुल सही है, वो बिल्कुल ट्रू बोल रहे हैं या इसको बिल्कुल करेक्टली देख चुके हैं। The largest country of Africa हमने आपको बताया था भाई अल्जीरिया है। नाइजीरिया में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, अल्जीरिया सबसे बड़ी है, अल्जीरिया सबसे बड़ी है। Seychelles is the smallest country in Africa, बिल्कुल सही है। टू ओनली आ गया आपका आंसर, टू ओनली। याद रखिएगा दिस इज टू ओनली, और आप जीत चुके हैं अपनी ईमानदारी का पुरस्कार। Let's move to question number five. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समय लेके दीजिएगा answer. Which of the following lakes lies in the Great Rift Valley? Lake Chad number one, two है Lake Malawi, three Lake Tanganyika, four is Lake Victoria. Which of the following lakes lies in the Great Rift Valley? Lake Chad, Lake Malawi, Lake Tanganyika, Lake Victoria. आपके ऑप्शंस हैं one and two only, three and four only, two and three only, one two three and four. चलिए, और आपका समय शुरू हो चुका है। आपको ये आंसर पता होना चाहिए, पता है, I know. Let's see how many of you can give me the answer. और हमने इसको चीख चीख के बोला है तो गलत होने की गुंजाइश है ही नहीं। आपको बस बता देना है कि कौन सा आंसर होगा।
चलिए, so the people are already there with the answers. Virendra, Sakshi, Shivanya C बोलते, अदिति ए बोलती हैं, आदर्श सी बोलते हैं, दीपा सी है, ऋतुराज सी बोलते हैं और सी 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 बोलते हैं और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहे हैं बाकी लोग। टू एंड थ्री ओनली है। देखिए याद रखिएगा, हमने आपको बताया था that there are various numerous plates coming up. हम जब प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ाएंगे तो समझिएगा बहुत छोटे छोटे प्लेट्स आजकल निकल के आ रहे हैं सामने, बहुत उत्पात मचा रहे हैं। They have already started rifting this Africa. तो africa जो आपको आज दिख रहा है ऐसा नहीं रहने वाला है। africa का ईस्टर्न भाग अलग हो रहा है because there is a great rift valley that is coming up. टूट रहा है africa, परेशान है africa, टूट रहा है और इसी टूट में भर रही है हमारी वैलीज, हमारा पानी भर रहा है। That is my rift valley, this is my rift valley. समझिएगा, आप बिल्कुल समझ सकते हैं कि भाई विक्टोरिया हमने बार बार आपको बोला है कि नहीं है, नहीं है, नहीं है। क्यों नहीं है? It is lying between two branches of, देखिए दो रिफ्ट बन रहा है, एक ऐसे बन रहा है आपका और एक ऐसे आ रहा है, इसके बीच में है lake Victoria. Lake Victoria is sandwiched between the great rift valleys और the branches of it. It is not on it, it is not on it. याद रखिएगा लेक विक्टोरिया बीच में है, ऊपर नहीं है। हमने आपको बताया था तंगानिका देख लीजिए, बिल्कुल ऐसे फैला हुआ है ये लेक, और नीचे आ जाइए मालावी है। ये दो तो बिल्कुल है, ढूंढिए, फोर काट दीजिए, फोर नहीं होगा, टू थ्री कहाँ है दिख रहा है, सी मार दीजिए answer, two and three only, two and three only, two and three only is the correct answer. तो कुछ लोगों ने इसका आंसर देखा है, वो शायद गलत, उन्होंने अभी बी बोल रहे हैं, आप देखिएगा डी, अब डी कहां से आ गया आप। अच्छा, कुछ लोग पुराना भी देख के शायद आंसर देते हैं, तो इसका आंसर है two and three only, lake Malawi और लेक तंगानिका है। चलिए बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर, और आप फिर से जो देख रहे हैं इन चीजों को याद रख रहे हैं उनको याद एकदम आपको यहां बैठाए रखना है। चलिए आगे चलते हैं। Question number six is there in front of you now. Which of the following countries are part of the Horn of Africa? Ethiopia, Somalia, Eritrea, Sudan. कौन सी कंट्रीज हैं जो हॉर्न ऑफ africa का पार्ट बनाती हैं? Ethiopia, Somalia, Eritrea, Sudan. Select the correct answer using the code that is given below. 1 and 3 only, 2 and 4 only, 1, 2 and 3 only, 1, 2, 3 and 4. और देखते हैं इसका जवाब कौन देगा। आप सभी बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं mad over maps में, आपको सारी क्लैरिटी हो चुकी है कौन कहां पे है, और भी क्लैरिटी धीरे धीरे आएगी क्योंकि अभी हम जब बहुत चीज पढ़ाएंगे, जैसे आपको जब हम सलाइन लेक्स बताएंगे तो हम आपको फिर से भ्रमण कराएंगे। अभी तो हम बस रूबरू करा रहे हैं आपको without visa, without flight, I am just taking you there. अभी धीरे धीरे वीजा भी लगेगा, फ्लाइट भी मिलेगी, तब हम समझेंगे कि इथियोपिया में वाकई में चल क्या रहा था, तब और मजा आएगा। अभी देखते हैं, चलिए आंसर आने लगा है और बहुत जोरों के साथ आ रहा है।
People are saying that sir C C C ही होगा, सी ही होगा, सूडान तो नहीं है, सूडान दूर है। सीड इन हॉर्न है, प्रीति ने एक आंसर दिया है कि सीड है, हॉर्न में सीड है, तो डी सर आप भूल चुके हैं, डी लगाइए। देखिएगा the seed that we remembered for Horn of Africa, ये वाला जो पोजीशन है आपका, if I again try to make this, देखिएगा ये वाला जो आपका पोजीशन है, ये वाला, this is your seed that has your Somalia, that has your Ethiopia, that has Eritrea, and that has your Djibouti, Djibouti. Hence, Sudan is not there. Answer is C, 1, 2 and 3 only. It cannot be Sudan. Sudan अंदर है। पर आपसे प्रश्न अगर हम यही पूछ लें, क्या सूडान रेड सी को छूता है या नहीं? क्या साउथ सूडान रेड सी को छूता है या नहीं? Who would tell me, does Sudan share a border with Red Sea or not? Does South Sudan share a border with Red Sea or not? कौन बताएगा? Please tell me. Sudan is not a part of Horn of Africa. Very correct. The answer is 1, 2 and 3. But I want to have more clarity. Does Sudan touch your Red Sea or not? Does South Sudan touch your Red Sea or not? Who will tell me the answer? Let's see. अरे यस भी है, नो भी आ रहा है, थोड़ा लिख भी दीजिए किसके लिए यस है किसके लिए नो है, थोड़ा लिख भी दीजिए भाई किसके लिए यस लिख रहे हैं, थोड़ा लिख दीजिए किसके लिए यस, किसके लिए आप लिखना चाहते हैं, टच कर रहा है कि नहीं। देखिएगा सूडान आपका रेड सी को टच कर रहा है, कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। साउथ सूडान को बोला तू नीचे जा, you can not be allowed to get access to Red Sea. यही देखिए बहुत बड़ा द्वंद्व चल रहा है, बहुत बड़ा युद्ध चल रहा है। Sudan wants to have control over water, has wants to have control over Darfur. South Sudan बोलता है I need Abyei, I need Abyei and I need Darfur. अब देखिए एक और बात याद रखिएगा, कभी मान लीजिए क्वेश्चन आ गया अबेई रीजन, ये डायरेक्ट आता है अबेई या ए बी ई आई या फिर ए बी ई वाई, ऐसा कुछ भी आएगा। Abyei region, where is this? Between Sudan and South Sudan. Between Sudan and South Sudan you have your Abyei region. याद रखिएगा ये प्रश्न आने वाला है। सूडान आपका और साउथ सूडान के बीच में you have got your Abyei region and South Sudan does not touch any of the water body. ये लैंडलॉक्ड है अबेई रीजन। डारफुर, डारफुर कहां है?
डरफुर, डरफुर कहां है कौन बताएगा? सूडान, यस, बहुत बढ़िया। डरफुर कहां है कौन बताएगा? डरफुर, डरफुर, डरफुर कहां है कौन बताएगा? Where do we have Darfur? देखिएगा, याद रखिएगा, ये सब डायरेक्ट रीजन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, याद रखिएगा। अबेई कहां है? सूडान, साउथ सूडान के बीच में प्रश्न आ गया। डरफुर कहां है? वेस्ट सूडान में जाइए, आपको हम ले गए थे वेस्ट सूडान में, थोड़ा घुमा के लाए थे। The border that it is making with Chad, और नीचे क्या है आपका रिपब्लिक, वहां दोनों से जो बना रहा है वही आपका वेस्ट सूडान। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक से जो बना रहा था और चैड से बना रहा था, बहुत बढ़िया। So I think you are remembering these things now. कभी भी डरफुर देखिएगा, कभी भी अबई देखिएगा, सूडान पहुंच जाइएगा, you will find the answers there only. This was about seed, the Horn of Africa. याद रखिएगा सीड है हमारा, बहुत बढ़िया दिया था किसी ने, नाइजीरिया। अच्छा ये पुराना आंसर आ रहा है, चलिए कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन आ चुका है आपकी स्क्रीन पे। कंसिडर द फॉलोइंग रिवर्स का नाम लिखा हुआ है और they are draining into what. पहला है river Congo that drains into Atlantic, river Nile क्या वो मेडिटेरेनियन में जा रही है, रिवर जम्बेजी है क्या वो अटलांटिक में जाती है, रिवर ऑरेंज है क्या वो इंडियन ओशन में जाती है। Which of the pairs are correctly matched, आपको ये बताना है। One and two only, the second one is your three and four only, C is two and three only, D is one two three and four. आपका समय शुरू हो चुका है, बहुत ही सिंपल है, आपको दिमाग में बस मैप बना के रखना है and no one can stop you from learning these as we have discussed a lot about them now. आपको याद हो चुका होगा, जिनको नहीं है हम उनके लिए थोड़ा कोशिश अभी फिर से करेंगे। Let's see if I can try to help them, but जो लोग रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं, चलिए रिवर नाइल को पहले भेजिए ऊपर, बहुत परेशान है। रिवर नाइल को पहले ऊपर भेजिए। River Nile has gone up, that is towards your Mediterranean Sea. इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं, कोई भी डाउट नहीं है, टू में कोई डाउट नहीं है, तो पहले तो टू ढूंढिए कहां है। चलिए इसको हटा दीजिए। चलिए दूसरा देखिएगा, हमने पढ़ा था जम्बेजी अभी इधर ही बीच, and we saw that Zambezi had very important dam on it, very important fall on it, जिसको हम करीबा का नाम दिए थे। करीबा कहां है? जम्बेजी पे। जम्बेजी कहां गिर रही है देखिएगा, जम्बेजी कहां गिर रही है देखिएगा। Zambezi is falling like this. This is my Mozambique channel और माय इंडियन ओशन, और माय इंडियन ओशन ढूंढिए, रिवर जम्बेजी लिखा है अटलांटिक ओशन। सर कॉन्सेप्ट पता है मुझे, river Zambezi is going towards the east and falling in Indian Ocean, या मोजाम्बिक चैनल है, आप अटलांटिक में गिराए हैं सर, थ्री नहीं सही हो सकता है, you have to cut the third option. Three काट दीजिए, थ्री काट दीजिए, आगे जानना ही नहीं है।
हाँ आजकल डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है, तो अगर थोड़ा बहुत हमें आइडिया होगा ना तो हम पकड़ लेंगे कौन कहाँ है। आपको वोल्गा भी है, वोल्गा भी डायरेक्ट आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब चीजें। लगता है कि चार नंबर आ रहे हैं पर आपका एक नंबर समझ रहे हैं, लाइफ इधर से उधर कर सकता है। हम तो चार नंबर में तो पता नहीं क्या फिदा हो जाएंगे, तो एक नंबर में जब लाइफ इधर उधर हो सकती है तो चार नंबर तो बहुत बड़ी चीजें हैं, समझिएगा। रिवर जम्बेजी यहां गिर रहा है, इंडियन ओशन में गिर रहा है, मोजाम्बिक चैनल था यहां पे, रिवर जम्बेजी गिर रहा है यहां पे। क्लियर हो गया है, तो वन और टू बस सही है। तो ऑरेंज क्यों गलत हो गया? ऑरेंज क्यों गलत हो गया है? Where is Orange river falling? अरे ऑरेंज कहां गिर रहा है? Where is river Orange falling? River Orange किसी को याद है क्या? वेयर इट इज फॉलिंग? हमने आपको बताया था कल, वेयर इट इज फॉलिंग, जल्दी से बता दीजिए। रिवर ऑरेंज कहां से निकल रही थी, कहां गिर रही थी, हमने आपको बताया था कल, जल्दी बता दीजिए। साउथ africa में है। आप देखिएगा, हमने आपको बोला था Drakensberg, this is your Drakensberg plateau, Drakensberg, D R A, Drakensberg plateau. From this Drakensberg plateau, it is coming out and falling into your Atlantic. Atlantic में गिर रही है सर, ऑरेंज भी गलत थी, one and two only is correct, very good. अरे अदिति, मोजाम्बिक किसका आंसर दे रहे हैं आप? याद रखिएगा भाई, थोड़ा कुछ कंफ्यूजन हो रहा है आपको। आप कहीं लिम्पोपो की तो बात नहीं कर रहे? लिम्पोपो, वो लिम्पोपो है अदिति, देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा एक बार, एक बार चेक कर लीजिएगा। ऑरेंज आपका अटलांटिक में जा रही है, देख लीजिएगा, कल बताए थे एक लिम्पोपो भी है, लिम्पोपो, लिम्पोपो भी जा रही है, ये किधर जा रही है आपको हमने कल बताया था। आप नीचे आते हैं, आपके मोजाम्बिक चैनल से नीचे आते हैं, you see that river Limpopo is falling. Clear हो गया है सबको? हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने ये रहा। Equator passes through which of the following countries of Africa? Kenya, Uganda, Tanzania, Gabon, Somalia. बहुत गंभीर क्वेश्चन है ये। निगेटिव लिस्ट अपनी तैयार रखिए। निगेटिव लिस्ट, निगेटिव लिस्ट क्या है? निगेटिव लिस्ट तैयार रखना होगा आपको। हमने आपको बताया था आसपास की कंट्रीज आपको देख के रखना है। तंजानिया तो हम फिर भी बहुत दूर पहुंच गए, बताइएगा। चलिए आंसर आ रहा है two, three and four, B. Sakshi का कहना है ए, वीरेंद्र का कहना है बी, रजत शर्मा जी कहते हैं ए, साक्षी जी का कहना है ए, चलिए और कोई बताना चाहेगा कि भाई इक्वेटर पास करा रहे हैं, इक्वेटर पास करा रहे हैं, जल्दी बता दीजिए कहां से कराएं। तंजानिया एलिमिनेट हो जाएगा, अरे इसको एलिमिनेट कर दीजिए, खत्म बात, तो हटा दीजिए। अरे आप देखिए ना, लेक तंगानिका पे पहुंच जाइए, तंजानिया वहीं पे था, तो ऊपर कहां आएगा आपका? बचता क्या है? केनिया बिल्कुल है, युगांडा है, गैबॉन है, सोमालिया है। याद रखिएगा, तो answer is A, 1 2 4 and 5 only. कोई कंट्री छूट रही है क्या? कोई कंट्री छूट रही है क्या? अगर हम लिख दें यहां पे Democratic Republic of Congo, does it passes through Congo और नॉट? क्या ये कॉन्गो से निकलता है कि नहीं निकलता है? कॉन्गो से निकलता है या नहीं निकलतेगा? याद रखिएगा, एक ऐसी नदी है जो इक्वेटर को दो बार कट कर रही है, उसका नाम भी आपको पता है, that is the river Congo. तो कॉन्गो तो कोई भी देश हो, भले रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो हो, भले this Democratic Republic of Congo हो, आपका पास करेगी ही करेगा, इक्वेटर पास करेगा ही करेगा वहां से। याद हो गया आप लोग को? डीआरसी या फिर रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो बिल्कुल है इक्वेटर पे, याद रखिएगा। यस, वेरी करेक्ट, बिल्कुल सही। चलिए एक और देखिएगा, Equatorial Guinea, Equatorial Guinea pass करता है ना, इक्वेटर पास करता है, इक्वेटोरियल नाम इसीलिए तो पड़ा है, आपको तो पता ही है इक्वेटर पास कर रहा है from Equatorial Guinea. Very correct, you all are correct then if you know this, है ना। इक्वेटोरियल गिनी है, इक्वेटोरियल नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि इक्वेटर पास कर रहा है, वेरी करेक्ट, है ना। अब हमको पता नहीं चला यस और नो आप किसके लिए लिख रहे हैं, पर क्या इसके लिए यस लिख रहे हैं कि इक्वेटोरियल गिनी से इक्वेटर पास कर रहा है? चलिए याद रखिएगा, इक्वेटोरियल गिनी कंफ्यूजिंग नाम है। साओ टोमे प्रिंसिपी से चालू होता है, गैबॉन में घुसता है, इक्वेटोरियल गिनी नहीं है। Equatorial Guinea is not there, do remember this, याद रखिएगा। बहुत बढ़िया, चलिए सबको अब सब याद हो चुका है, बहुत बढ़िया बात है, आगे चलते हैं। चलिए come to this ninth question and have some patience. All the deserts in Africa lie in the northern hemisphere. The highest mountain peaks in Africa lie near the Tropic of Cancer. Third, Africa is the only continent where the equator meets Tropic of Cancer. ठीक है, सॉरी, द 0 डिग्री लैटिट्यूड, अच्छा ये कुछ गलत है यहाँ पे, जस्ट अ सेकेंड, ये कुछ गलत है यहाँ पे, ये होगा यहाँ पे, if I give you suppose Africa is the only continent where 0 degree latitude meets your prime meridian, prime meridian, चलिए, ये कुछ गलत हो गया था, जीरो डिग्री जीरो डिग्री वाला हो सकता है बनेगा ये, तो ये गलत हो गया था। थर्ड वाला देख लीजिएगा एक बार, ये वाला थर्ड वाला देखिएगा। All the deserts in Africa lie in the northern hemisphere. Second, the highest mountain peak in Africa lie near the Tropic of Cancer. Africa is the only continent where your latitude of zero degree, that is equator, meets the prime meridian. Meets the prime meridian. चलिए इसका जवाब कौन देगा? बहुत बढ़िया है, जवाब आने लगा है। B three only, B three only, कुछ सी पे भी है, अच्छा कुछ बी पे है, ओनली थ्री, ओनली थ्री पे भी है कुछ लोग। देखिएगा हमने कुछ बातें की थी उसके ऊपर। पहला चलिए देख लेते हैं, all the deserts in Africa lie in the northern hemisphere, इसको तो आप खारिज कर सकते हैं क्योंकि आपको africa का geography थोड़ा बहुत अब पता चल चुका है। समझिएगा, ये जो आपका इक्वेटर डिवाइड करता है africa को, ये बिल्कुल ऐसा डिवाइड करता है कि जो भी यहाँ फैसिलिटीज बनती है या जो भी वेजिटेशन या क्लाइमेट बनता है, लगभग ये इसका मिरर बनता है नीचे भी। The same features that you are getting here, यहाँ भी लगभग same vegetation, same feature, same deserts मिलते हैं। तो डेजर्ट सिर्फ ऊपर है नहीं, आपने नीचे भी देखा है, कालाहारी भी है, नामिब भी है, आपने देखा हुआ है, द ग्रेट करू भी है, द ग्रेट करू, ये सारे आपके सदर्न हेमिस्फीयर में हैं, ठीक है। दूसरा highest mountain peak in Africa lies, भाई ये रहा आपका Kilimanjaro, this is your Kilimanjaro. कहां आप बात कर रहे हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का? किलीमंजारो होगा ये, क्लियर हो गया है, किलीमंजारो क्लियर हो गया है, किलीमंजारो याद हो गया है। तीसरा देखिएगा, Africa is the only continent where zero degree, हमने आपको बताया था एक नल आइलैंड है, नल आइलैंड है, this is your Null island, Null island where meets your zero degree and zero degree, that is your equator and prime meridian, that is your zero degree and zero degree. याद रख लीजिएगा इसको, बी है इसका आंसर, थ्री ओनली करेक्ट है। Highest mountain peak can not be near Tropic of Cancer क्योंकि किली ऑफ किलीमंजारो है, आप उसको याद रख सकते हैं। चलिए एक प्रश्न अगर हम आपसे पूछ लें, prime meridian, prime meridian meets equator कहां पे? प्राइम मेरिडियन दैट इज आपका जीरो डिग्री है, लॉन्गिट्यूड का बात कर रहे हैं, and your Tropic of Cancer meets where, कहां मीट करते हैं बताइए? Where is your prime meridian and the Tropic of Cancer meeting, please tell me. कहां मीट कर रहे हैं, कौन बताएगा, कौन बताएगा? देखिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा, हमने आपको एक कंट्री दिखाई थी, उस कंट्री में भी मीट करता था। अरे अभी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे आ गए, नल आइलैंड तो इक्वेटर के लिए हो गया zero degree zero degree, Null island है zero degree zero degree, zero degree prime meridian, zero degree latitude हो गया। पर हमने आपको दिखाया था ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास कर रहा है तो कट कर रहा है प्राइम मेरिडियन को, कहां है वो भाई? ओशन पे नहीं होगा, लैंड था वहां पे।
एक बार रिवीजन की आवश्यकता है। गल्फ ऑफ गिनी, अब फिर नीचे मत आइए। आप देखिए ना, हमने आपको जब नल आइलैंड यहां दिखाया तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तो ऊपर ही होगा ना, ये तो आप कॉमन दिखाइए भाई। नल आइलैंड अगर यहां है तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तो यहीं पे होगा ना। अब यहां पानी कहां गया? यहां अटलांटिक अंदर घुस गया क्या? africa के अंदर थोड़ी ना घुस गया अटलांटिक ओशन। ये कब हुआ है? इधर कुछ खबर आई क्या कोई? हाँ तो बिल्कुल है, Algeria, the country is Algeria, the largest area wise country of Africa, Algeria, यही मीट करता है आपका प्राइम मेरिडियन और आपका दिस ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स। पहला है Ethiopian highland, source of Nile river. दूसरा है कटंग प्लेट्यू, यूरेनियम डिपॉजिट्स। तीसरा है Adamawa plateau, savanna vegetation. Which of the above pairs are correctly matched? ध्यानपूर्वक, हो सकता है कुछ चीजें नए नाम से आएंगी, पर आपको घबराना नहीं है। हम कोशिश करते हैं कि रिवर्स इंजीनियरिंग करें और आपको चीजें याद हो जाएं। Ethiopian highland is famous for the source of Nile river. अच्छा, कटंग प्लेट्यू में यूरेनियम है, सही बात है क्या? Adamawa plateau has a savanna vegetation. कौन सा करेक्टली मैच्ड है आप बताएंगे। Which of the above pairs is are correctly matched? Please let me know. अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है चालू, पता नहीं चला एक्चुअली, कुछ लोग पहले देख रहे हैं, कुछ लोग लाइव देख रहे हैं, तो क्षमा कीजिएगा अगर ऐसी कोई हमसे भूल हुई हो तो। शालू, हम आपसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का उसके बाद पूछे थे, ठीक है, बताएं। Ethiopian highland source of Nile river, Katang plateau uranium है, अडामावा में सवा, सवाना है। चलिए आंसर बी भी आ रहा है, आंसर सी भी आ रहा है। सुनीता जी बोलती हैं बी है, दीपा जी बोलती हैं सी है, ऋतुराज बोलते हैं टेन ए है, अदिति भी बी पे है, मीत भी बी पे है। बाकी अभी धीरे धीरे थोड़ा ढूंढ रहे हैं, अभी बी और ए पे ही चल रही है लड़ाई, अभी सी पे कोई नहीं आया। सी पे अच्छा दीपा जी आ चुकी हैं, डी के लिए भी कोई देख ले। Rajat Sharma, why Algeria? Actually Algeria वो क्या हो रहा है ना, देखिए बाकी लोग आंसर दें तब तक। देखिएगा आपका ये आ रहा है ऊपर से और आपका ये जो कट रहा है इधर से, तो आपका जो प्राइम मेरिडियन है ना पास करता है आपका अल्जीरिया से, टोगो से, घाना से, बुर्किना फासो से। तो अल्जीरिया में ही वो क्या कर रहा है, इससे भी टकराता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से भी, इसीलिए उसको बोला कि लैंड पे वो टकरा रहा है और लैंड पे ही बन रहा है। कुमार कोतवाल जी का कहना है डी लग रहा है सर, शिवन्या ए बोल रही है, साक्षी भी ए बोल रही है और ए नहीं ए ए ए ए बोल रही है कि यही होगा।
बाकी लोग धीरे धीरे आंसर दे रहे हैं, चलिए अच्छा है, आपको africa आपका तैयार हो रहा है अच्छे से। आइए चालू करते हैं। पहली चीज, Ethiopian highland the source of Nile river. देखिएगा ये प्रश्न कभी भी ऐसे आते हैं ना, थोड़ा सा आपको परेशान या कर सकते हैं लोग। देखिएगा, this is my Ethiopian highland, this is my Ethiopian highland, और इसी एथियोपियन हाईलैंड पे आपको हमने बताया था लेक तना। लेक तना से ही सोर्स निकलता है हमारा नाइल के लिए, तो बिल्कुल सही है पहला वाला, that is your Ethiopian highland source of Nile river है यहाँ पे, बिल्कुल है। आगे बढ़ते हैं, कटंग प्लेट्यू है, हमने आपको दिखाया था, ये आपका कटंग प्लेट्यू है। यहाँ पे Katang plateau is full of lot of resources. दो ही जगह आपके देखेंगे तो मेजॉरिटी ऑफ यूरेनियम मिलते हैं, एक ये पार्ट है और एक ये पार्ट है, तो कटंग प्लेट्यू बिल्कुल है आपका यूरेनियम डिपॉजिट्स एकदम है। चलिए तीसरा देखिए, Adamawa plateau savanna vegetation. Adamawa plateau savanna vegetation, ध्यान से देखिएगा, आपका ऊपर से हमने चालू किया तो हमने आपको बोला था ये है अहग्गर या होग्गर, ऊपर होग्गर है, फिर जोस है, इसी के जस्ट नीचे आपका अडामावा है। अडामावा में हम बोलते हैं कि हमारा सवाना वेजिटेशन फाइंड होता है, बिल्कुल सही है। अब सवाना किस तरह का वेजिटेशन है, क्या है, हम आपको बताएंगे जब वेजिटेशन पढ़ाएंगे, पर yes savanna vegetation is there, Adamawa plateau में सवाना वेजिटेशन है। क्लियर हो गया है, याद रखिएगा ये तीनों ही सही हैं। एडामावा प्लेट्यू में आपका सवाना वेजिटेशन मिलता है, याद रखिए। क्लियर हो गया, क्लियर है सबको? चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। क्लियर हो चुका है, आगे बढ़े। चलिए, Nubian desert of the Sahara lies between which two water entities? Nubian के लिए पूछ रहा है, देखिएगा, Nile and Mediterranean, Senegal and Atlantic, Nile and Red Sea, Congo and Atlantic Sea. बताइएगा। बहुत बढ़िया शिवन्या, बहुत बढ़िया। हाँ सारे सही हैं साक्षी, सारे सही हैं, आप देख सकते हैं। वो अडामा हम वेजिटेशन पढ़ाएंगे ना तो हम फिर से आपको घुमाएंगे, थोड़ा रिवर्स इंजीनियरिंग कर रहे हैं, याद रखिएगा। सवाना एक तरह का वेजिटेशन होता है, जैसे आप समझते होंगे ना, फॉरेस्ट है, स्टेपीज है, प्रेरीज है, सवाना है, सूडान टाइप ऑफ क्लाइमेट है, ये सब एक तरह से हम जब डिस्कस करेंगे तो आपको बताएंगे। नूबियन डेजर्ट कहाँ पाया जाएगा? क्या ये नाइल और मेडिटेरेनियन के बीच में है, सेनेगल और अटलांटिक के बीच में? तो पहला तो आप दो काट ही सकते हैं, इसको तो काट ही दीजिए, इसमें तो कोई सवाल ही नहीं उठता।
Nile and the Red Sea और लास्ट कॉन्गो अटलांटिक सी। तो भाई हमें नूबियन तो ऊपर ही पता था कि ऊपर ही है। देखिएगा, we had our Nubian this maybe at this position only. हमने आपको बताया था ये हमारा नूबियन है। नूबियन का क्या मतलब हो गया, ये रेड सी है और यहाँ आपकी रिवर नाइल निकल रही है, this is river Nile. Clear हो गया? तो नाइल एंड रेड सी के बीच का है, बिल्कुल सही है। एक प्रश्न यहीं पे आपके लिए तुरंत हम बना देते हैं ताकि आपकी चीजें और क्लियर हो जाएं। Arrange from north to south आपको अरेंज करना है। पहला है one is your Atlas, two is your Ethiopian highland, Ethiopian highland, three is your Bai plateau, Bai plateau, fourth is your, fourth is your Great Karoo, Great Karoo. इसको आपको नॉर्थ से साउथ लगाना है। ऑप्शंस आर ए, ए ऑप्शन है आपका जो हो जाएगा three two one four, B हो जाएगा आपका one two three four, C हो जाएगा टू वन फोर थ्री और डी हो जाएगा आपका four one two three. Answer north से साउथ लगाना है। अरे अंश ने पहले ही दे दिया क्या? अंश ने पहले ही दे दिया है। अंश बोलते हैं वन टू थ्री फोर है सर। बताइएगा, कोई बता सकता है क्या? देखिए one two three four B B one two three four B. समझिएगा आपको अब चीजें याद हो चुकी हैं, वेरी गुड। आपको atlas ऊपर दिख जाता था, माउंटेन्स है, आपको अहग्गर दिखते थे। हम जल्दी से एक बार थोड़ा सा आपको बस रिकॉल करा दे रहे हैं, शायद दिमाग में फिर जल्दी से सेट हो जाए। ये आपका atlas था, ये होग्गर या अहग्गर था, यहीं पे तिबेस्ती था, तिबेस्ती। यहीं पे हमने आपका बनाया था जोस अडामावा, इथियोपियन हाईलैंड, ये इथियोपियन हाईलैंड है। यहाँ पे आपका नीचे हम आते थे कटंग है, बाई है, और नीचे आपका है ग्रेट करू, तो ग्रेट करू, और यही था ड्रेकेंसबर्ग, ड्रेकेंसबर्ग। चीजें आपको याद हो चुकी हैं, बहुत अच्छा लग रहा है देख के, वेरी गुड। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Consider the following statements with respect to Atlas Mountains. It is situated in northeastern part of Africa. It is spread over Morocco, Algeria and Tunisia. The highest point in the Atlas Mountain is Mount Toubkal. बताइए, बताइएगा, आप अपना समय ले सकते हैं, आराम से बताइएगा, पर इसको सही करने के बाद शायद एक कॉन्फिडेंस आ चुका होगा आपके अंदर या आ जाएगा आपके अंदर कि now I know a lot of things, आपको समझ में आएगा फिर। बताइए।
चलिए, I am waiting for the answer. आप बहुत अच्छे से बता सकते हैं। I know that you know lot of things about this now and you can let me know ये कहाँ पे है, कैसे है। बहुत सिंपल सा ही पूछा गया है, बहुत इसमें मुश्किल नहीं है। ओनली वन करेक्ट पूछा है। सी बोल रहे हैं two and three, two and three, B आ रहा है टू ओनली। देख लीजिएगा एक बार फिर से। डी भी कुछ बोल रहे हैं, बताइएगा। सी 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 नॉर्थ वेस्ट होगा। देखिए पहला तो आपको क्लियर ही है, पहला तो आपको क्लियर ही है कि सिचुएटेड नॉर्थ ईस्टर्न में कहाँ होगा भाई, हमने अभी तो बताया, क्लियर हो गया। ये तो नॉर्थ वेस्ट में ही है, तो पहला तो आपका गलती है, पहला काट दीजिए। अब प्रश्न आदमी फंसता इसी के बीच में। स्प्रेड ओवर मोरक्को, तो फिर से देखिए आपका मोरक्को यहीं से चालू हो रहा था, मोरक्को से पूरा लेके अल्जीरिया तुनिशिया फैला हुआ है atlas माउंटेन, बिल्कुल सही है। और आपका बिल्कुल है the highest point in the Atlas mountain is Mount Toubkal, बिल्कुल सही है। तो याद रखिएगा Toubkal is the highest point in Mount Atlas, Atlas mountains का हाईएस्ट है, याद रखिएगा टू एंड थ्री ओनली। और I think that was the last question for the day. और हाइट भी दे दिया है ऋतुराज जी ने, बहुत बढ़िया। तो देखिएगा आप, शायद अब आपकी तैयारी शायद maps की अच्छी हो रही होगी। उम्मीद हमारी यही है, कोशिश यही है कि आपको वो क्वेश्चन हम अटेम्प्ट करवा ले जाएँगे यूपीएससी में जो आएगा। I think I am trying. अगर आपको लग रहा है कि हाँ मदद हो रही है तो जरूर बताइएगा। आप you can comment, you can like and subscribe, आप शेयर कर सकते हैं अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो। अब हम चालू करने जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया कल से, और इंडिया जब आएगा, एशिया जब आएगा तो बहुत मजा आने वाला है। So anyone out there who had any fear, latent fear of maybe all this mapping, request है आपसे कि आप आइए और बहुत आपको मजा आने वाला है। करंट अफेयर्स भी हम बहुत देखने वाले हैं इसके माध्यम से, वेजिटेशन, करंट, बहुत कुछ आएगा। फिर से विजिट करेंगे, पर आपका मैप बिल्कुल ठीक करा के छोड़ेंगे, और जब तक ठीक होगा नहीं छोड़ेंगे नहीं। ऑल द वेरी बेस्ट सभी को। और फिर से सब आपको, आप क्वेश्चन हो गए, अब आपको बोलिए तो हम बना देते हैं क्वेश्चन, बस यही है। क्वेश्चन आपको चाहिए तो हम बना सकते हैं एक दो और, अगर आपको चाहिए तो। चलिए, अगर इतना ही माने तो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, अगर इतना ही माने तो। चलिएगा, consider the following statements, consider the following statements, ठीक है, देखते हैं इसका कौन आंसर देता है। Consider the following statements. A, sorry one.
River Limpopo cuts Tropic of Capricorn twice. Second, second, Sahel region, Sahel region is between, is between equatorial forest and equatorial forest and Sudan vegetation, Sudan vegetation. Which of these are correct? Which of these are correct? A, one only, B, two only, C, both one and two, D, neither one nor two. बताइए कुमार कोतवाल जी, दो करोड़ वाला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, बताइए। अच्छा Rituraj, take a session on WTO and subsidiary issues. हाँ, डब्ल्यू अभी उसमें आएगा ना, डोज ऑफ नोट्स में आएगा, आप चिंता मत करिए, डब्ल्यूटीओ आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आएगा। चलिए, तो दो करोड़ हो सकता है विशेष हम दे पाएंगे आपको। आपने दो करोड़ लिखा है तो ठीक है, बिल्कुल सही है, पैसा आपने लिखा नहीं तो दो करोड़ विशेष हम आपको जरूर देंगे कि आपकी जो भी पैशन है, डिजायर हो, जरूर पूरी हो और आप बहुत बेहतरीन एक ऑफिसर बने, एक इंसान बने, उससे ज्यादा जरूरी वो है। तो देखते हैं कौन इसका सही दे पाएगा। Both, only one, both, A A A A A सब आ चुके हैं, देखते हैं कौन सही दे रहा है। फिर से समय हम आपको दे रहे हैं, आप ले लीजिए, हम आपको समय दे रहे हैं, देख लीजिए। हाँ, सब टेक्टोनिक भी हो जाएगा, mad over maps में करेंगे, चिंता मत करिए, सब कर लेंगे। चलिए इसका आंसर देखते हैं आप। ए और बी, ए और सी के बीच में लड़ाई चल रही है, ए और सी में या तो वन है या तो दोनों है। चलिएगा, पांच करोड़ विशेष या दो करोड़ विशेष के लिए ये सवाल था आपके सामने, भले ही आप सही क्यों गलत क्यों, विशेष जरूर साथ में है आपके। देखिएगा, river Limpopo cuts Tropic of Capricorn twice, इसमें कोई डाउट है ही नहीं। I think this is a very very correct thing, हमने आपको बताया था। Sahel region is between equatorial forest and Sudan vegetation. देखिएगा, ये मान लीजिए इस पे आते हैं, दिस इज माय africa, थोड़ा देर इमेजिन कर लीजिए, थोड़ा देर इमेजिन करिए। इक्वेटोरियल का मतलब हो गया आपका ये जो बनता है ना, this is my equatorial, equatorial region है। यहाँ पे फिर आपका आता है this whole is Sudan, Sudan type of climate. ये डेजर्ट है, ये पूरा डेजर्ट है, दिस इज डेजर्ट। बीच में इसके जो है ये वाला part, this is your Sahel, this is your Sahel region. India I think अब तीन चार दिन पांच दिन बाकी है, एशिया और इंडिया सब सा, साथ ही चालू हो जाएगा। एशिया चालू हो गया तो इंडिया हो गया। साहेल रीजन देख लीजिए भाई आप लोग, साहेल रीजन कहाँ है, डेजर्ट, और ये देखिएगा बीच में जो सूडान टाइप ऑफ क्लाइमेट आएगा ना, ये यहीं पे भी आया, यहाँ भी देखिए आएगा ये वाला क्लाइमेट, ऐसा यहाँ भी आएगा, लगभग मिरर बनाता है, ऊपर जो जो आ रहा है वो नीचे भी आएगा। हाँ, हम इंडिया को इसीलिए जानबूझ के लेट कर रहे हैं ना, क्योंकि हम उसमें बहुत करंट अफेयर्स और बहुत कुछ देने वाले हैं, तो डायरेक्ट प्रीलिम्स में क्वेश्चन हिट करेगा, इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि अभी आराम से लिए। अभी ये तैयार हो जाएगा तो डर खत्म हो जाएगा, इंडिया ही बचेगा, इंडिया तो हमारा चलता रहेगा। ठीक है, तो आप आंसर समझ चुके होंगे। The answer is A one only, one only. Clear हो गया सबको? कल ऑस्ट्रेलिया करेंगे, छोटा सा, ज्यादा तो उसमें कुछ बताना नहीं है, फिर भी थोड़ा देख लेंगे। हाँ, हम आपको जब क्लाइमेट्स बताएंगे अदिति ना, तो बता देंगे कि सूडान टाइप ऑफ क्लाइमेट क्या होता है। डिस्टिंक्ट वेट और डिस्टिंक्ट ड्राई सीजन होता है, हम आपको बता देंगे। एशिया शायद दो तीन दिन में एशिया चालू हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद फिर से सभी का। और आज से प्लस कोर्स चालू हो रहा है, तो आप देख सकते हैं, आप एनरोल कर सकते हैं। geography का चार बजे से है, you can enroll in that. CMC is my code. और डेली स्पेशल क्लास भी होती है। आज स्पेशल क्लास हम ले रहे हैं आंसर राइटिंग पे, तो you can try to attend. सात बजे है और उसमें हम कमांड वर्ड्स डिस्कस करेंगे। ये देख लीजिएगा, चार बजे एक स्पेशल क्लास है, सॉरी प्लस कोर्स है, वो चालू हो रहा है आज से। ऑप्शनल जो लोग लेना चाहते हैं वो ले, ले सकते हैं। और two two nine two is the price. You apply my code of CMC, you will get in two zero six three. Mega test series है, द हिंदू मंडे को होता है, इकोनॉमिक्स थर्सडे को है, medieval is Tuesday, ancient is Friday, science technology is Wednesday, CSAT is Saturday. You can try to have a taste of it. Optionals already we have launched the channel, optionals चल रहे हैं, आप देख सकते हैं। geography ऑप्शनल का एनालिसिस भी है, आप देख सकते हैं, and you can try to join that. अभी कॉम्बो का जो ऑफर चल रहा है, anyone wants to have that combo offer ले लीजिए, छह महीने का एक्सटेंशन मिल जाएगा। CMC is my code. Iconic subscription का मतलब है one is to one live mentoring है, स्टडी प्लानर मिलता है आपको, ओपन हाउस विद एजुकेटर्स मिलता है, and you get loan facility, easy loan facility है, जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट है, नो प्रोसेसिंग फी है, फ्लेक्सिबल टेन्योर है। You can try to take this. और जरूर अगर पसंद आ रहा है तो शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। इसको फैलाना है हम लोग को, mad over maps में लेके आना है सबको कि जिसको भी प्रॉब्लम है, दुविधा है, वो mad over maps में आए, तो जरूर करिएगा। आज कोशिश करेंगे आपको एक संदेश देने की। कुछ कविता है हमारे पास जो हम आपके खुद की बनाई हुई हम आपको बताएंगे। आज दिन में इस चैनल पे आएगा तो देखिएगा।
हाँ, रिपब्लिक डे क्विज भी है आज, तो उसमें भी आप भाग ले सकते हैं। This is your 4333 plus Subscription है, CMC कोड लगाएंगे तो हो जाएगा 3899, 6208 में आप कोड लगाएंगे CMC, you get in 65587। ये आइकॉनिक की बात है, आइकॉनिक आपका 12 मंथ्स का ले सकते हैं, 6208 है, जो CMC लगाएंगे हो जाएगा 5587। चलिए 2022 के लिए बैचेस भी लॉन्च है, 23 के लिए भी लॉन्च है। आप देख सकते हैं मिशन लक्ष्य और एक्सपीडिशन है, you can try to take that. 20 set of books you are going to get, 20 set of books you are going to get, और आपको मिलेगा खूब सारा टेस्ट लगाने को, 100 टेस्ट दैट यू गेट। और यहाँ तो बहुत सारा टेस्ट सीरीज ऐसे भी चलता रहता है, you can try to use that. और बहुत बहुत धन्यवाद, सब अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद and take good care of your health and near and dear ones. और पढ़ते रहिएगा, निरंतरता ही शायद एक मंत्र है जो हमें चाहिए। कॉन्स्टेंटली पढ़ते रहिए, अपना स्ट्रैटेजी बनाइए, शेयर करिए, and let's talk about what we have to do. Crack तो करना ही इस एग्जाम को, बहुत अच्छे से करेंगे, एंजॉय करिए प्रिपरेशन को। Thank you so much, take care, जय हिंद, ध्यान।